नमस्कार, स्वागत है आपका Mojo Patrakar में और मैं हूं आपके साथ निकिता। आप देख रहे हैं टीएनए शो मेरे साथ पांच बड़ी खबरों को लेकर। तो बढ़ते हैं आज की खबरों की ओर।
बढ़ते हैं पहली खबर की ओर। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसे में सबके जहन में एक ही सवाल है कि कब तक इस महामारी पर काबू पाया जाएगा। इस संबंध में दिल्ली एम्स दिल्ली के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया का कहना है कि भारत में कोरोना वायरस का पीक में आना अभी बाकी है। डॉक्टर गुलेरिया ने कहा कि देश में केस लगातार बढ़ते जरूर रहे हैं, लेकिन आबादी को देखते हुए ये होना ही था। उन्होंने कहा कि लोग इस मामले में भारत के लोग इसकी तुलना यूरोपीय देशों से नहीं कर सकते। उन्होंने कहा आने वाले समय में मामले कम होने के बावजूद संक्रमण का खतरा बना रहेगा, लिहाजा जरूरी है कि लोग अपनी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखें। कोरोना जांच के विषय में उन्होंने कहा कि आने वाले वक्त में ज्यादा जांच बेशक जरूरी है, लेकिन संक्रमण को रोकने का ये इकलौता तरीका नहीं है। सरकार ने कोरोना संक्रमणों से बचाव के जो नियम बनाए, लोगों को उसका पालन करना होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। राजधानी में रोजाना जिस तेजी से कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ रही है, इसी रफ्तार से चलता रहा तो अगले एक महीने के भीतर मरीजों की संख्या एक लाख पार हो सकती है। दिल्ली में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों के दोगुना होने की दर करीब पंद्रह दिन है। दिल्ली सरकार को पांच सदस्य कमेटी में भेजी सिफारिश में ये अंदेशा जाहिर करते हुए लिखा है कि दिल्ली सरकार के अस्पतालों की वर्तमान हालत पर गौर करें तो तीन दिन के अंदर में बाहरी राज्यों के मरीजों से अस्पताल फुल हो जाएगा। आईपीवीवी के कुलपति डॉक्टर महेश वर्मा की अध्यक्षता में समिति ने दिल्ली के अस्पतालों में सिर्फ राजधानी के ही लोगों को उपचार सुविधा देने की सिफारिश की है। वर्मा का कहना है कि जून में ही मरीजों की संख्या पचास हजार हो सकती है। फिलहाल दिल्ली सरकार के अस्पतालों में कुल बिस्तरों की क्षमता दस हजार है, जबकि अगले एक महीने में ये संख्या दो गुना होकर एक लाख पार हो सकती है। ऐसी स्थिति में बाहरी राज्यों से आने वाले मरीजों को जगह दी गई तो दिल्ली वालों को उपचार नहीं मिल सकेगा। है अगली खबर की ओर। कश्मीर में आतंकवादियों का सफाया जारी है। जी हां, इस साल की बात करें तो अभी तक छह महीने से कम समय ही बीते हैं, लेकिन सुरक्षा बलों ने तिरानवे आतंकवादियों को ढेर कर दिया है। इसमें से कई आतंकी संगठनों के कई टॉप लीडर भी शामिल हैं। इस बात की संभावना जताई जा रही है कि आने वाले समय में कश्मीर में आतंकवादियों के खिलाफ ऑपरेशन में तेजी लाई जा सकती है। आर्मी सूत्रों ने कहा है कि जम्मू कश्मीर में इस साल आज सुबह तक तिरानवे आतंकवादी मारे जा चुके हैं। घाटी में बीते दो दिनों में नौ आतंकियों को मार गिराया है। सोमवार को शोपियां में मुठभेड़ में मारे गए चार आतंकवादियों में से हिजबुल मुजाहिदीन से संबंध थे और 2018 में सक्रिय थे। वह अगस्त 2018 से सक्रिय आतंकवादी था और शोपियां के श्रीनगर में बैटगंज में तीन पुलिसकर्मियों की हत्या और पुलिस और सुरक्षा बलों पर गोलीबारी की कई घटनाएं भी शामिल थी।
उसके खिलाफ अब तक 10 आतंकवादी संबंधी प्राथमिकी दर्ज की गई थी। आज मुठभेड़ में मारे गए आतंकवादियों की पहचान शोपियां के रहने वाले रईस खान के रूप में हुई है। उसका हिजबुल मुजाहिदीन के साथ संबंध था और 2018 में वह सक्रिय था। आतंकवादी बनने से पहले वह एक ओजीडब्ल्यू और राष्ट्र विरोधी तत्वों का हमदर्द था। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। पूरी दुनिया कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए जूझ रही है। इसी बीच एक अच्छी खबर सामने आई है। न्यूजीलैंड सोमवार को कोरोना मुक्त हो गया है। यहाँ के स्वास्थ्य अधिकारी ने जानकारी दी कि कोरोना का आखिरी मरीज संक्रमण से उबर गया है। न्यूजीलैंड में आखिरी नया मामला सामने आने के बाद से 17 दिन हो चुके हैं और सोमवार को फरवरी के अंत बाद देश में पहली बार ऐसा हुआ जब यहाँ कोरोना का कोई सक्रिय मामला नहीं। हालांकि स्वास्थ्य अधिकारियों ने चेताया है कि देश के बाहर से नए मामले सामने आ सकते हैं। जैसे नागरिकों और निवासियों को छोड़कर अन्य सभी लोगों के लिए देश की सीमा बंद है। स्वास्थ्य महानिदेशक एशले ब्लूमफील्ड ने कहा है कि ये एक शानदार अनुभव है। समाचार एजेंसी एपी के अनुसार उन्होंने कहा, 28 फरवरी के बाद पहली बार कोई सक्रिय मामला नहीं होना निश्चित रूप से हमारी यात्रा में एक शानदार अनुभव है। लेकिन जैसा कि हमने पहले कहा है, कोरोना के खिलाफ चल रही सतर्कता आवश्यकता रूप से जारी रहेगी। समाचार एजेंसी एपी के अनुसार विशेषज्ञों का कहना है कि कई फैक्ट्रीज ने इस बीमारी को खत्म करने में 5 लाख लोगों की आबादी वाले देश की मदद की है। दक्षिण प्रशांत में इस आइसोलेटेड लोकेशन वाले देश को महत्वपूर्ण समय मिला है, जिससे उन्हें अन्य देश में वायरस फैलने को लेकर तमाम जानकारियां मिली हैं। फिर प्रधानमंत्री जेसिंडा आर्डर्न ने न्यूजीलैंड के आउटब्रेक के दौरान सख्त लॉकडाउन करके निर्णायक रूप से कार्य किया है। देश में केवल 1500 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। इनमें से 22 लोगों की मौत हो गई है। गौरतलब है कि दुनिया भर में कोरोना के अब तक 70 लाख से अधिक मामले सामने आ चुके हैं। संक्रमण से मौत का आंकड़ा बढ़कर 4 लाख के पार पहुंच गया है। बढ़ते हैं अंतिम खबर की ओर। भारत और चीन के बीच एक तरफा में पूर्वी लद्दाख में जारी गतिरोध सुलझाने की कोशिश की जा रही है। वहीं चीन ने बीते 7 से 8 दिनों में अपनी सीमा में एलएसी के करीब हेलीकॉप्टर की गतिविधियां बढ़ा दी हैं। जी हां, सूत्रों का कहना है कि इस बात की संभावना है कि चीन एलएसी के करीब तैनात अपने सैनिकों के सहायता के लिए हेलीकॉप्टर उड़ा रही है। चीन इसके लिए एम वन सेवनटीन और अन्य हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल कर रहा है। चीन बीते कुछ दिनों में गालवान सहित पूर्वी लद्दाख से सटे अपनी सीमा में लगातार हेलीकॉप्टर उड़ा रहा है। सूत्रों का कहना है कि हाल के दिनों में एक बार चीन का हेलीकॉप्टर गालवान में भारतीय सीमा में चला आया था। चीन ने वायु सीमा का उल्लंघन किया था। मई की शुरुआत में जब चीन का चॉपर भारतीय सीमा के नजदीक देखा तो एयरफोर्स ने अपने फाइटर जेट से उन्हें खदेड़ दिया। इसी समय इंडियन आर्मी और चीनी सैनिकों के बीच झड़प की खबर भी आई थी। सरकारी सूत्रों के मुताबिक चीन का मल्टी हेलीकॉप्टर एलएसी के काफी नजदीक देखा गया। इसके बाद फाइटर जेट से उन्हें खदेड़ा गया। धन्यवाद।